नमस्कार बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदी साहित्य जगत में। आज मैं पुनः उपस्थित हूँ आपके समक्ष नवीं कक्षा हेतु निर्धारित पूरक पुस्तक कृतिका भाग एक में संकलित पाठ रीढ़ की हड्डी के साथ। बच्चों, रीढ़ की हड्डी नामक पाठ हम पूरा पढ़ चुके हैं और अच्छे से समझ भी चुके हैं। तो आज हम करेंगे चर्चा प्रश्न अभ्यास पर, यानी अभ्यास में पूछे गए प्रश्नों पर। इससे पूर्व आइए अब तक जो हमने पढ़ा है एक बार मुख्य बिंदुओं को दोहरा लेते हैं। सबसे पहले हमने जाना था रीढ़ की हड्डी एकांकी के रचनाकार यानी जगदीश चंद्र माथुर जी का संक्षिप्त परिचय, जो हिंदी साहित्य जगत के जाने माने साहित्यकार हैं और जिन्हें लेखन के अतिरिक्त रंगमंच निर्माण, निर्देशन, अभिनय आदि में भी अद्भुत सफलता मिली है। इसके बाद बच्चों हमने जाना था एकांकी का अर्थ, कि एकांकी शब्द का मतलब क्या है। एकांकी का अर्थ होता है बच्चों एक ऐसा रूपक अथवा नाटक जो किसी एक ही घटना पर आधारित हो, जिसका मूल विषय एक ही हो और जो एक ही अध्याय अथवा एक ही अंक में समाप्त हो जाए, उसे कहते हैं एकांकी। और एकांकी को आप जानते भी होंगे, अंग्रेजी में कहते हैं ना वन एक्ट प्ले, तो उसी को हिंदी में एकांकी कहते हैं। अब एकांकी का जो शीर्षक है यानी रीढ़ की हड्डी, उसका लाक्षणिक अर्थ क्या है? तो बच्चों देखिए, किसी भी रचना का जो नाम होता है, जो शीर्षक होता है, वह आधारित होता है उसके मूल भाव पर, उसमें दिए गए पात्रों पर और अथवा उसमें जिक्र किया गया हो जिस घटना का, उन घटनाओं पर। और लेकिन कई बार लेखक क्या करते हैं कि ऐसा नाम रखते हैं अपनी रचना का जो जिसका अंदर जो उनकी कहानी है अथवा रचना है उससे कोई लेना देना नहीं होता, लेकिन वो नाम ऐसा रखते हैं जो प्रतीकात्मक होता है, बहुत गहन अर्थ अपने में समेटे होता है और जिसे सुनते ही या देखते ही पाठक के मन में एकदम जिज्ञासा उत्पन्न हो जाती है, भाई ये ऐसा नाम क्यों रखा गया, क्या है इसमें, क्या उद्देश्य है इसके पीछे। तो ऐसा ही कुछ प्रतीकात्मक नाम रखा है लेखक ने इस एकांकी का नाम रीढ़ की हड्डी, और जिसका लाक्षणिक अर्थ है यहाँ पर बच्चों चारित्रिक मजबूती, यानी जिस देश के नागरिक चरित्रवान होंगे निश्चित रूप से वह देश प्रगति के पथ पर होगा और तभी विकार रहित सुंदर और स्वस्थ समाज की स्थापना होगी।
तो आइए अब बढ़ते हैं प्रश्न अभ्यास की ओर। पहला प्रश्न है, राम स्वरूप और गोपाल प्रसाद बात बात पर एक हमारा ज़माना था कहकर अपने समय की तुलना वर्तमान समय से करते हैं और इस प्रकार की तुलना करना कहाँ तक तर्कसंगत है? तो बच्चों, इस एकांकी के दोनों पात्र यानी रामस्वरूप जो उमा के पिता हैं, गोपाल प्रसाद जो शंकर के पिता हैं, तो दोनों जब <clears throat> बैठकर आपस में बातचीत करते हैं तो बार बार वे एक ही बात को दोहराते हैं कि हमारे ज़माने में ऐसा होता था, हमारे ज़माने में ऐसा होता था, हम ऐसा खाते थे, हम ऐसा करते हैं। तो यहाँ प्रश्न क्या है कि उन दोनों का क्या इस प्रकार से अपने ज़माने से आज वर्तमान की तुलना करना क्या उचित है? हमारे विचार से बिल्कुल भी उचित नहीं है, तनिक भी यह तर्कसंगत नहीं है। क्योंकि बच्चों देखो, समय तो बदलता रहता है, कभी एक जैसा नहीं रहता है ना। तो समाज में समय के साथ साथ खान पान, जलवायु आदि में बदलाव आता रहता है, लोगों के विचारों, विचारधारा में परिवर्तन आता है और परिस्थितियाँ भी सदा एक जैसी नहीं रहती। ज़माना बदलता है तो कुछ कमियों के साथ साथ वह सुधार भी लाता है। तो हम <clears throat> नहीं कह सकते कि पुरानी सभी चीज़ें बुरी होती हैं और ये नहीं कह सकते कि आधुनिक सभी चीज़ें अच्छी होती हैं, लेकिन दोनों में संतुलन बैठाकर हमें अच्छी चीज़ों को ग्रहण करना चाहिए। लेकिन फिर भी हम बार बार ये कहें कि हमारे ज़माने में ये था, ऐसा होता था, यह कदापि उचित नहीं है। प्रश्न संख्या दो, राम स्वरूप का अपनी बेटी को उच्च शिक्षा दिलवाना और विवाह के लिए छिपाना, यह विरोधाभास उनकी किस व्यवस्था को उजागर करता है? देखो, विरोधाभास किसे कहते हैं? दोहरी प्रतिक्रिया, कि उसी बात को तो हम उसी बात का समर्थन करते हैं और स्वयं ही उस बात का खंडन कर देते हैं। तो ऐसा क्यों? देखिए, आधुनिक समाज में सभ्य होने के बावजूद भी क्या है, रामस्वरूप अपनी बेटी की उच्च शिक्षा की बात को छिपा रहे हैं। और ऐसा क्यों कर रहे हैं वो? केवल और केवल अपनी बेटी के भविष्य की खातिर, कि ताकि उसका किसी तरह विवाह हो जाए। इसके लिए वो रूढ़िवादी लड़के वालों के दबाव में आकर ऐसा करते हैं और उनका ऐसा करना उनकी इस व्यवस्था को दर्शाता है कि अपनी बेटी के जो सकारात्मक पहलू है उसको भी उन्होंने छिपा करके नकारात्मक बना दिया।
तो ऐसा उनका व्यवहार जो है वो सर्वथा अनुचित है। प्रश्न संख्या तीन, अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप उमा से जिस प्रकार के व्यवहार की अपेक्षा कर रहे हैं वह उचित क्यों नहीं है? पहले तो ये देखिए कि वे अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए किस प्रकार के व्यवहार की उससे उम्मीद रखते हैं, कै, कैसे व्यवहार की अपेक्षा करते हैं कि वो चाहते हैं, पहली बात तो वो यही कह के गलत कर रहे हैं कि अपनी सुशिक्षित लड़की को कम पढ़ी लिखी बता रहे हैं लड़के वालों के सामने, और दूसरा उसे अपनी सुंदरता बढ़ाने के लिए नकली प्रसाधन सामग्री प्रयोग करने के लिए कहते हैं, जो बिल्कुल ही सही नहीं है, सर्वथा अनुचित है। और साथ ही वो यह भी चाहते हैं कि उमा वैसा ही आचरण करे जैसा कि उसके लड़के वाले, जैसा कि वे लड़के वाले चाहते हैं। उनका यह सोचना भी पूर्णतः गलत है। बच्चों, वे क्यों भूल जाते हैं कि लड़कों के समान लड़कियों की भी अपनी पसंद और नापसंद होती है, उनकी भी अपनी इच्छाएँ होती हैं, तो उन्हें दोनों को समान समझना चाहिए। सब कुछ अपनी मर्जी से ही उनके ऊपर थोपना नहीं चाहिए। आइए बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार की ओर। गोपाल प्रसाद विवाह को बिजनेस मानते हैं और रामस्वरूप अपनी बेटी की उच्च शिक्षा की बात छिपाते हैं। क्या आप मानते हैं कि दोनों समान रूप से अपराधी हैं? निसंदेह बच्चों, दोनों ही समान रूप से अपराधी हैं, क्योंकि एक तो विवाह जैसे पवित्र बंधन को बिजनेस मान बैठा है, उसी में नफ़ा नुकसान ढूंढता है, और दूसरा अपनी बेटी की उच्च शिक्षा होते हुए भी उसको छिपाने का प्रयास करता है। प्रयास क्या करता है? छिपाता है। तो देखिए, हमारे विचार से तो दोनों ही समान रूप से अपराधी हैं। गोपाल प्रसाद विवाह जैसे पवित्र बंधन में व्यापार यानी बिजनेस ढूंढ रहे हैं और अपने इस प्रकार के आचरण से वो क्या कर रहे हैं, केवल रिश्तों की मधुरता और गरिमा को ही धूमिल कर रहे हैं। तो दूसरी ओर राम स्वरूप आधुनिक सोच के आदमी होकर भी कायरता का परिचय दे रहे हैं। उन्हें तो अपनी बेटी के साथ मजबूती के साथ खड़ा होना चाहिए था और एक अच्छा स्वाभिमानी लड़का ढूंढकर उसका विवाह कर देते, लेकिन उनका हालातों से समझौता करना उनकी दुर्बलता, उनकी विवशता और उनकी कमज़ोरी को ही दर्शाता है। तो इस प्रकार हमारी नज़र में तो बच्चों दोनों ही अपराधी हैं। प्रश्न संख्या पाँच, आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं, कि रीढ़ की हड्डी है भी या नहीं, ऐसा कौन कहता है? उमा। उमा ये कहकर पूछना चाहती है कि किससे? शंकर के पिता से, क्या आपके बेटे की रीढ़ की हड्डी है भी या नहीं? और ऐसा कथन, इस कथन के माध्यम से वह शंकर की किन कमियों की ओर संकेत करना चाहती है, तो हमें ये बताना है। तो बच्चों, शंकर में तो कमियां ही कमियां थी। सबसे पहला जो व्यक्ति के जीवन में सबसे मूल्यवान होता है, अनमोल होता है, यदि जो एक बार खो जाए तो दोबारा कभी पा ही नहीं सकते, वह है चरित्र। तो सबसे पहली बात तो शंकर चरित्रहीन था, जो लड़कियों के हॉस्टल के आसपास चक्कर लगाता हुआ पकड़ा गया था। दूसरा, वह गोपाल प्रसाद जी को उनके लड़के की रीढ़ की हड्डी की ओर इशारा करती हुई क्या बताना चाहती है? उसके स्वास्थ्य की ओर संकेत करती है कि जो शारीरिक दृष्टि से भी दुर्बल है, शारीरिक दृष्टि से भी पूर्णतः स्वस्थ नहीं है, जो अपने सहारे से सीधा बैठ भी नहीं सकता। तो बच्चों, रीढ़ की हड्डी का यहाँ लाक्षणिक अर्थ यह भी है कि शंकर पूरी तरह से अपने पिता पर आश्रित है, जिसकी अपनी पसंद नापसंद, अपनी मर्जी कुछ भी नहीं है, और है तो उसका कोई भी महत्व नहीं है। अब चलते हैं प्रश्न संख्या छः की ओर। शंकर जैसे लड़के या उमा जैसी लड़की समाज को कैसे व्यक्तित्व की ज़रूरत है, तर्क सहित बताइए। कि आज बच्चों इसमें कोई भी संदेह नहीं, आज हमारे समाज को उमा जैसे व्यक्तित्व की आवश्यकता है, जो स्पष्टवादिनी है, आत्मविश्वासी है और साहसी है, निर्भीक है, जो गोपाल प्रसाद जैसे दोहरी मानसिकता रखने वाले ढोंगी लोगों को सबक सिखाना जानती है। समाज को ऐसी ही साहसी लड़कियों की आवश्यकता है जो राष्ट्र की उन्नति में भी अपना बहुत बड़ा योगदान दे सकती हैं। इसके विपरीत बच्चों, शंकर जैसे पात्र जो देश और समाज पर अभिशाप स्वरूप हैं, जो समाज को कोई दिशा नहीं दे सकते, बल्कि समाज के लिए कलंक ही साबित होंगे। तो ऐसे पात्रों को, ऐसे पात्रों की राष्ट्र को कोई आवश्यकता नहीं। ऐसे पात्रों के होते हुए कोई भी राष्ट्र कभी भी प्रगति के पथ पर नहीं बढ़ सकता।
प्रश्न संख्या सात, रीढ़ की हड्डी शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। तो बच्चों, अभी मैंने बताया था कि कोई भी शीर्षक जो है वो उसकी घटना, मूल भाव और विषय पर आधारित होता है। तो यहाँ रीढ़ की हड्डी जो की सार्थकता के लिए यह शीर्षक बिल्कुल उचित है। इस एकांकी के लिए यह शीर्षक पूर्णतः उपयुक्त है, जिसके माध्यम से लेखक ने समाज की सड़ी गली मानसिकता पर तीखा प्रहार किया है, क्योंकि रीढ़ की हड्डी शरीर का मुख्य भाग होता है और यह वह महत्वपूर्ण हिस्सा है जो पूरे शरीर का संतुलन बनाए रखता है। बच्चों, उसमें लचीलापन होता है, पहले भी बताया था, जो शरीर को बैठने, मुड़ने तथा सीधा रखने में हमारी मदद करता है। उसी प्रकार समय के अनुसार पुरानी रीतियों व परंपराओं का बदलना भी आवश्यक है और यही समय की मांग भी है। तो जो रीतियाँ या परंपराएँ मनुष्य के हित के स्थान पर अहित करने लगें तो वे क्या हो जाती हैं, समाज के लिए विकार बन जाती हैं, विकृति बन जाती हैं। और यह एकांकी समाज में व्याप्त ऐसे ही विकारों पर कटाक्ष करती है जो समाज के लिए किसी भी प्रकार हितकर नहीं है। अगर ऐसी विकृतियाँ होंगी तो निस्संदेह समाज मानसिकताओं का गुलाम बनकर बिना रीढ़ वाला शरीर होकर रह जाएगा और जिसका कोई भी महत्व नहीं होगा। जिस तरह रीढ़ की हड्डी न हो तो वो शरीर बेकार है, कोई महत्व उसका नहीं होता। इसी प्रकार यदि मानवीय मूल्य हमारे समाज में नहीं है तो उस समाज का भी कोई महत्व नहीं होगा। आगे चलते हैं बच्चों प्रश्न संख्या आठ की ओर। कथा वस्तु के आधार पर आप किसे एकांकी का प्रमुख पात्र मानते हैं और क्यों? देखो, निसंदेह इसमें कोई संदेह नहीं कि कथा वस्तु के आधार पर हम किसे मानेंगे, उमा को। उमा को एक एकांकी का मुख्य पात्र मानते हैं क्योंकि पूरी एकांकी उमा के ही इर्द गिर्द घूमती है। भले ही पात्र उमा की उपस्थिति इस एकांकी में बहुत कम दिखाई देती है, मतलब बहुत कम समय के लिए है, लेकिन बच्चों है सर्वाधिक महत्वपूर्ण। सबसे अधिक महत्वपूर्ण उमा का ही पात्र है। उसकी उपस्थिति नारी समाज को एक नई सोच और एक नई दिशा प्रदान करती है और जो समाज की दोहरी मानसिकता पर व्यंग्य करती है, ऐसे लोगों पर व्यंग्य करती है जिनकी दृष्टि में नारी का व्यक्तित्व केवल उपभोग की वस्तु के सिवाय कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पर उमा का सशक्त व्यक्तित्व जो है वह सारे पात्रों पर भारी है, तो इसीलिए इस एकांकी में उमा का पात्र ही सबसे प्रमुख पात्र है।
प्रश्न संख्या नौ, एकांकी के आधार पर रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद की चारित्रिक विशेषताएँ बताइए। हमने पूरी एकांकी पढ़ी। रामस्वरूप यानी उमा के पिता और गोपाल प्रसाद यानी शंकर के पिता, तो दोनों की चारित्रिक विशेषताएँ हम इस प्रकार बता सकते हैं जो हमारी समझ में आई हैं कि जो रामस्वरूप हैं, देखो आधुनिक विचारधारा के होते हुए भी एक मजबूर पिता हैं कि वो एक और तो नारी शिक्षा के समर्थक हैं, तभी तो अपनी बेटी को उच्च शिक्षा दिलवाते हैं, बीए तक की पढ़ाई करवाते हैं, लेकिन उसी बेटी के विवाह की बात करते समय वे उसकी उच्च शिक्षा को छिपाते हैं जो कि उसका गौरव है। इससे उनकी विवशता और कायरता ही सामने आती है। तो ऐसा चरित्र जो है वो कभी भी आदर्श चरित्र नहीं कहलाता। दूसरी ओर गोपाल प्रसाद वो निहायत ही चालाक, बड़बोले और लालची किस्म के पात्र हैं। पढ़े लिखे होने के बावजूद भी वे स्त्री पुरुष में भेद करते हैं, लड़के लड़की को समान नहीं मानते। इसी कारण अपने नालायक बेटे के लिए जो मैट्रिक फेल है उसके विवाह के लिए वो कम पढ़ी लिखी लड़की चाहते हैं, जो केवल घर के कामकाज करे, इससे अधिक कुछ नहीं। और वे इतना ही नहीं, विवाह जैसे पावन बंधन को भी बिजनेस की दृष्टि से देखते हैं, जिससे उनके लालची और स्वार्थी होने की प्रवृत्ति का पता चलता है। आगे है बच्चों प्रश्न संख्या दस, इस एकांकी का क्या उद्देश्य है? बच्चों हर पाठ में, हर शीर्षक में, हर रचना में कोई ना कोई संदेश छिपा रहता है, किसी ना किसी उद्देश्य को लेकर लेखक उसको लिखता है। तो यहाँ लेखक ने इस एकांकी को लिखने का क्या उद्देश्य लिया है तो देखते हैं। इस एकांकी का मुख्य उद्देश्य है समाज में नारियों की दशा सुधारना, उन्हें अपने अधिकारों के प्रति जागरूक करना और उन्हें अपने अस्तित्व का बोध कराना। यह एकांकी रीढ़ की हड्डी समाज के उन लोगों की ओर उंगली उठाती है जो नारी को बच्चों मूक पशु से अधिक कुछ नहीं समझते। वे नारी को केवल घर में सजाने की, उपभोग की वस्तु मात्र ही समझते हैं। इसलिए एकांकी में नारी को उसके अस्तित्व और व्यक्तित्व की रक्षा करने का संदेश देती है। तो बहुत बड़ा संदेश छिपा है इस एकांकी में।
और काफ़ी हद तक वह अपने इस उद्देश्य में सफल भी हुई है। तो बच्चों, इस एकांकी का मुख्य उद्देश्य है समाज की विडंबनाओं को दिखाना कि एक ओर तो समाज जो है वो आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है, आगे बढ़ने की कोशिश करता है, तो वही समाज उस आगे बढ़ने वाले के पैरों में रूढ़ियों की बेड़ियाँ पहना देता है। तो इस प्रकार बहुत ही महान उद्देश्य के साथ हमने इस उद्देश्य है इस एकांकी का, और जो बहुत बड़ा संदेश अपने आप में लिए हुए है। प्रश्न संख्या ग्यारह है, समाज में महिलाओं को उचित गरिमा दिलाने हेतु आप कौन से प्रयास कर सकते हैं? देखिए बच्चों, पहली बात तो ये कि महिलाएँ स्वयं में ही एक गरिमा हैं, लेकिन और काफ़ी हद तक आज हमारे समाज में उन्हें समान अधिकार प्राप्त हैं। कानून की दृष्टि में तो अधिकार समान अधिकार मिले हुए हैं, लेकिन आज घरों में और बहुत सारे गाँवों में स्थिति ये है कि नारियों को पुरुषों के बराबर नहीं देखा जाता। आज भी पुरुष प्रधान समाज में पुरुषों को ही मुख्य माना जाता है और मुख्य कारण है उनका, उन, इस यही कारण है कि नारियों की शिक्षा पर बल नहीं दिया जाता। बहुत सारे ऐसे क्षेत्र आज भी हैं जहाँ पर नारियाँ जो है शिक्षा के क्षेत्र में बहुत पीछे हैं। तो जहाँ ऐसी स्थिति है वहाँ हम नारियों की शिक्षा के लिए अपनी ओर से पूर्ण प्रयास कर सकते हैं, उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित कर, कर सकते हैं, शिक्षा के लिए जागरूक कर सकते हैं। और इसके लिए हमारा प्रथम कर्तव्य है कि महिलाओं को सम्मान दें, समुचित सम्मान दें जिसकी वे अधिकारिणी हैं। किसी प्रकार का अन्याय अत्याचार उनके साथ न करें, लड़के लड़कियों में भेद न करें। और हम इस प्रकार भी जागरूक कर सकते हैं कि बेटी के विवाह में दहेज न देने के लिए लोगों को समझा सकते हैं और ये संकल्प लोग ले सकते हैं कि ना हम दहेज देंगे और न लेंगे। तो इस प्रकार बच्चों, हम <clears throat> विभिन्न प्रकार से नारी की शिक्षा में अपना योगदान दे सकते हैं। निसंदेह कोशिश करेंगे तो सफल भी होंगे, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो बच्चों, ये थी हमारी एकांकी और एकांकी से संबद्ध प्रश्न। तो केवल इन्हीं प्रश्नों पर आपको अवलंबित नहीं रहना है, इसके अतिरिक्त भी आप प्रश्न तैयार करेंगे, लघु प्रश्न लिखेंगे और पूरी एकांकी को पुनः एक बार मनन पूर्वक पढ़ेंगे। कल पुनः मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।